नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर सिंह। दिल्ली तक की खास पेशकश में आपका स्वागत है। राजधानी में 2015 में एक अलग सरकार आई। दिल्ली में दिल्ली सरकार, जिसमें राजनीतिक पार्टी आम आदमी पार्टी बैठी है। और 2015 में जब से सरकार बनी तब से लेकर आज तक राजधानी के उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के बीच में जो मनमुटाव है, जो दुराव है, जो आपस में मतभेद है, वो बहुत ज़्यादा खुलकर सामने आए। इससे पहले नजीब जंग थे और साथ ही साथ हमने देखा कि किस तरह से अनिल बैजल थे और अब दिल्ली के नए उपराज्यपाल वी के सक्सेना। अलग अलग मौकों पर ये रार बहुत बार सामने आई है, लेकिन ये रार नई नहीं है। हालांकि 2015 के बाद ये रार बहुत ज़्यादा बढ़ी है। सवाल ये है कि अगर उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री के बीच में इस तरह की रस्साकसी अगर होती रही तो इसका जो खामियाजा है वो कौन भुगतेगा? जाहिर तौर पर दिल्ली की जनता। और यह मैं आपको खास तौर पर बता रहा हूं कि इसका जन्म कहां से हुआ। दरअसल दिल्ली पहले एक यूनियन टेरिटरी हुआ करता था, लेकिन 2021 में संशोधन के जरिए जो है इसे जीएनसीटी ऑफ दिल्ली कहा जाने लगा। और उसका सिलसिलेवार मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से तीनों पार्टियां यानी आम आदमी पार्टी, कांग्रेस और बीजेपी, और मुझे याद आता है जब अटल बिहारी वाजपेयी और मदन लाल खुराना ने साफ तौर पर कहा था कि वो दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाएंगे, और आम आदमी पार्टी ने भी अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि वो पूर्ण राज्य बनाएंगे दिल्ली को। और साथ ही साथ जो दिल्ली आ, का अपना खुद का जरिया है, यानी कि बीजेपी ने भी कहा था, कांग्रेस ने भी कहा था और आम आदमी पार्टी, तीनों ने कहा था कि फुल स्टेट बनाएंगे, यानी पूर्ण राज्य होगा, यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश नहीं होगा। बावजूद इसके आप अंदाजा लगाइए कि कितना समय हो गया, लेकिन किसी ने पूर्ण राज्य बनाने की तरफ एक कदम भी नहीं बढ़ाया। लेकिन अब जो झगड़ा है उसकी वजह से काफी दिक्कतें हो रही हैं। उन्नीस सौ बावन में पहली बार ऐसा हुआ जब दिल्ली में कांग्रेस की सरकार बनी। उस समय चौधरी ब्रह्म प्रकाश सबसे पहले मुख्यमंत्री थे। 1956 में यूनियन टेरिटरी हुआ दिल्ली, और साथ ही साथ उन्नीस सौ इक्यावन में कांग्रेस ने उनहत्तरवां संशोधन किया और दिल्ली को स्पेशल स्टेटस दिया। तब इसे यूनियन टेरिटरी की बजाय जीएनसीटी ऑफ दिल्ली कहा जाने लगा, यानी national capital territory of Delhi. उन्नीस सौ तिरानवे में मदन लाल खुराना चीफ मिनिस्टर बने और साथ ही साथ जो है उसके बाद से जब चीज़ें आगे बढ़ीं तो 2014 तक, यानी जब दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी उसके पहले तक कोई उपराज्यपाल शब्द का नाम जानता तो था लेकिन बहुत कम जानता था। अब स्थिति ये है कि उपराज्यपाल कौन होगा, उसके अधिकार क्या होंगे, दिल्ली मुख्यमंत्री के क्या अधिकार होंगे, ये साफ तौर पर डिफाइन भी किया जा चुका है। बावजूद इसके दिक्कत है, बावजूद इसके रार है। क्यों? क्योंकि जो डिफाइन है वह डिफाइन में उतनी क्लैरिटी नहीं है जिसके जरिए ये पता किया जा सके कि आखिर कहां पर उपराज्यपाल की सीमा खत्म होती है और कहाँ से मुख्यमंत्री की सीमा खत्म हो जाती है या शुरू हो जाती है। यही वो वजह है जिसके ज़रिए मैं आपसे कह पा रहा हूँ कि लगातार इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। और साथ ही साथ एक क्लॉज दो सौ उनतालीस डबल ए, ये वो क्लॉज है जो साफ तौर पर कहता है कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल के बीच में अगर कोई सहमति नहीं बन पाती है किसी निर्णय पर, तो इसे उपराज्यपाल राष्ट्रपति के पास भेज सकता है और राष्ट्रपति चाहे तो इस पर फैसला ले सकता है। लेकिन सवाल यही है कि उसमें जो संशोधन हुआ 2021 में, उसमें ये साफ तौर पर कह दिया गया कि हालांकि हर फैसले को उपराज्यपाल को नहीं रोका जाना चाहिए। यही वजह है कि मैं आपसे कह रहा हूं कि अभी चीजें डिफाइन हो गई। अब 2021 का the government of national capital territory act अगर मैं बात करूं, 15 मार्च 2021 को लोकसभा में, 24 मार्च 2021 को राज्यसभा में पास हुआ। और इसका मकसद यही था, ये बताना कि उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के बीच में क्या-क्या शक्तियां हैं, क्या-क्या डिफाइन है और किसको किसकी हद में नहीं जाना चाहिए। बावजूद इसके ये हुआ, अभी तक ये झगड़ा, ये रार चलता चला आ रहा है। साफ तौर पर ये मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। अब देखना ये होगा कि लगता है कि अब कोर्ट ही इस पूरे मामले में कुछ कर पाएगा कि दोनों की शक्तियां जो है उसे क्या पूरी तरह से दोबारा डिफाइन करेगा या फिर अपने तरीके से वह बताएगा। हालांकि अभी तक दिल्ली विधान यानी कि विधि और कानून बनाने का काम दिल्ली सरकार के चुने हुए मंत्री करते हैं और दूसरी तरफ जो पब्लिक से संबंधित मुद्दा है, लॉ एंड ऑर्डर से संबंधित मुद्दा है, पुलिस और लैंड, ये उपराज्यपाल के अंतर्गत आती है। तो यही वजहें हैं जिसके जरिए मैं ये कह रहा हूं कि ये स्थिति यूं ही खत्म नहीं होने वाली है, बल्कि इसकी जड़ बहुत गहरी है। हालांकि इसे दूर करने का प्रयास किया गया, लेकिन हर बार यह और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और ज़्यादा दिक्कत भरा होता चला गया, उलझता चला गया। और आपने कई बार सुना होगा, मर्ज बढ़ता ही गया ज्यों-ज्यों दवा दी। और यही वजह हो रही है, यही चीज़ हो रही है उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार की शक्तियों को डिफाइन करने के बीच में। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ और आपको बताएंगे एक नए मुद्दे के बारे में। धन्यवाद।